Hello guys, so welcome to our YouTube channel A plus mentor. So guys, हमने इंटेलिजेंस थ्योरीज लास्ट टाइम हमने स्टार्ट किया था, जिसमें हमने अल्फ्रेड बेनेट का थ्योरी, चार्ल्स स्पेयरमैन का थ्योरी, थर्नस्टन का थ्योरी फिनिश किया था। सो, आज हम फर्दर कुछ थ्योरी डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट जो थ्योरी हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो आपका है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग थ्योरी। इस थ्योरी को ट्राईआर्किक थ्योरी भी कहा जाता है और थ्री फॉर्म्स ऑफ इंटेलिजेंस भी इस थ्योरी को कहा जाता है। इसको दिया था रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने। इसने जो कॉग्निटिव अप्रोच था उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया as compare to psychometric approach में। कॉग्निटिव और साइकोमेट्रिक अप्रोच में क्या होगा, साइकोमेट्रिक अप्रोच में जब भी हम मेजरमेंट करते हैं तो हम इंडिविजुअल डिफरेंसेस को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, लेकिन कॉग्निटिव अप्रोचेज में हम क्या करेंगे, उसका मेंटल प्रोसेसेस, इंटरनल जो प्रोसेसेस हैं उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है आपका कॉग्निटिव अप्रोच में। तो इसने जो स्टर्नबर्ग के अकॉर्डिंग जो ह्यूमन इंटेलिजेंस था वो क्या था, उसने क्या बोला कि इंटेलिजेंस एक ऐसा चीज़ है जिसमें इंडिविजुअल क्या करेंगे, डील करते हैं किसके साथ, इन्वायरमेंटल चेंजेस के साथ throughout their life span. Mean environment के साथ किस तरह वो डीलिंग करेंगे, किस तरह वो अपने आप को अडॉप्ट करेंगे, ये सारा इसके अकॉर्डिंग था। अब देखो स्टर्नबर्ग थ्योरी को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था, कंपोनेंशियल, एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंशियल और आपका प्रैक्टिकल। अब देखो कंपोनेंशियल में तीन पार्ट आ, आगे आपके फर्दर इसको मेंटल प्रोसेसेस को तीन कंपोनेंट में डिवाइड किया गया, मेटा कंपोनेंट्स, परफॉर्मेंस कंपोनेंट्स और लास्ट में आपका नॉलेज एक्वाइजिशन कंपोनेंट। अब देखो मेटा कंपोनेंट्स क्या हो जाएंगे आपके, जो इनर कॉन्शियस, इनर कॉन्शियस जो आपको हेल्प करेगी डिसीजन लेने में, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व करने में और प्रॉब्लम्स और प्लान्स बनाने में, ठीक है। वहाँ पे आपका जो इनर कॉन्शियस काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करते हैं। अब आप कभी भी कोई डिसीजन लेते हो तो पहले आप मन में सोचते नहीं हमें ये चीज़ें डिसीजन लेना भी चाहिए या नहीं, उस उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, मेटा कंपोनेंट्स, ठीक है। अब जब हमने डिसीजन बना लिया, ठीक है, फिर हम क्या करते हैं, एक्शन करते हैं, परफॉर्म करते हैं, वो आपकी किस में आ जाएंगे, परफॉर्मेंस कंपोनेंट्स में। और what enable us to take action on the plans and decision arrived at by the meta components. जो मेटा कंपोनेंट्स के थ्रू हमने डिसीजन और जो प्लान्स बनाए हैं वो आगे हम क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। ये आ जाएंगे हमारे परफॉर्मेंस कंपोनेंट्स में। फिर हमारा थर्ड है नॉलेज एक्वाइजिशन कंपोनेंट्स। ये क्या करते हैं, इसमें हम क्या करेंगे, नई इन्फॉर्मेशन को अटेन करेंगे, नई इन्फॉर्मेशन को गेन करेंगे, जो हमें बाद में हेल्प करेगा किसमें, जो हमारे प्लान्स हैं उनको सॉल्व करने में, ठीक है, जो हमारी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने में, जो हमारे प्लान्स को आगे कैरी आउट करने में, ठीक है। तो ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट था आपका कंपोनेंट्स। फिर बात करते हैं आपका एक्सपेरिमेंटल में, ठीक है। अब देखो एक्सपेरिमेंटल में हमारे पास दो पार्ट, दो चीज़ें हो जाएगी। इसमें हम ये देखते हैं कि कितने आ, कितने सही वे से हम किसी टास्क को परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है कि जहाँ तो हम उस टास्क से पहले फैमिलियर हों, ठीक है, अगर पहले फैमिलियर होंगे तो तब तो हम इजी टास्क को परफॉर्म कर लेंगे, बट अगर हम पहले फैमिलियर नहीं हैं उस टास्क से तो हमें कुछ चीज़ें सोचनी पड़ेंगी, कैसे हम उस टास्क को कवर करेंगे, कैसे हम उस टास्क को फिनिश करेंगे, तब हमें थोड़ा सा ब्रेन यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंटल वो चीज़ें आ जाएंगी। अब देखो इसमें novel to automation, novel to automation mean novel situation हो जाएगी जब हम टास्क से बिल्कुल भी फैमिलियर नहीं है, ठीक है। एक अनफैमिलियर टास्क हमें दिया जाता है, एक अन ऐसी सिचुएशन दिया जाता है जिस जिसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता है, हमें उस सिचुएशन को डील करना है, ठीक है। तो वो आ जाएगा आप नोवल में। अगर ऑटोमेशन की बात करेंगे, ऑटोमेशन में क्या हो जाएगा, हम क्या करेंगे, जो आपका जो सिचुएशन है उसको उस सिचुएशन से हमने काफ़ी बार हमने उस सिचुएशन से डील किया गया हुआ, ठीक है। मल्टीपल टाइम हमने वो चीज़ें परफॉर्म की है और जिस चीज़ को हमने मल्टीपल टाइम परफॉर्म किया तो ऑब्वियसली है कि हम उस चीज़ को जल्दी सॉल्व कर सॉर्ट आउट कर लेंगे, ठीक है। थर्ड हम, हम हमारे पास आया था प्रैक्टिकल, ठीक है। इसमें क्या जाए, क्या आ जाएगा, intelligence is based on the way one functions in their everyday circumstances. किस तरह एक पर्सन जो करेगा फंक्शन करता है अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ में, ठीक है। अब उसमें क्या क्या आ जाएगा, अडॉप्ट टू वन इन्वायरमेंट, किस तरह वो अपने इन्वायरमेंट में अडॉप्टेशन करता है, ठीक है। Select the one best environment for one one self, अपने अपने लिए अपना एक, एक इन्वायरमेंट जो बेस्ट इन्वायरमेंट है उसको सिलेक्ट करे ताकि उसकी जो नीड्स हैं, जो उसकी डिज़ायर है वो फुलफिल हो सके। तो ये तो था हमारा स्टर्नबर्ग का थ्योरी के बारे में, ठीक है। अब बात करते हैं हम Gardner theory of multiple intelligence. अब जब हमने स्पेयरमैन, जब हमने अल्फ्रेड के बारे में बात किया तो अल्फ्रेड के बारे में जब बात किया तो उसने क्या बोला था, सिर्फ एक ही इंटेलिजेंस जनरल लेवल होता है, ठीक है। इंटेलिजेंस क्या है, बंदे के अंदर एक general specific level, general ability है, उसी के अकॉर्डिंग बंदे का इंटेलिजेंस लेवल देखा जाता था। उसके बाद स्पेयरमैन ने क्या बोला था, जनरल और स्पेसिफिक के बारे में बात किया था। लेकिन गार्डनर ने क्या बोला कि जो इंटेलिजेंस है मल्टीपल टाइप का इंटेलिजेंस है, ठीक है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में जब इसने स्टार्टिंग में इसने क्या बोला कि जो आपकी इंटेलिजेंस है उसमें सेवन टाइप्स की डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस आया था। लेकिन नाइनटीन नाइन्टीज़ में एक एक और इसने इंटेलिजेंस को इंट्रोड्यूस किया, वो था नेचुरलिस्ट इंटेलिजेंस। तो फर्स्ट हम सेवन टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस के बारे में डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट आ गया आपका लिंग्विस्टिक और verbal intelligence. Linguistic related to your language, ठीक है, वर्बल कम्युनिकेशन के रिलेटेड हो गया। इसमें हम देखेंगे जो इंटेलिजेंस लेवल होगा कितना वो वर्ड्स किस किस वे से वो वर्ड्स को बोल सकता है, राइटिंग लेवल कैसा है उसका, स्पीक बोलने का क्षमता कैसा है, ठीक है, कैसे वो बोल सकता है। तो यहाँ पे जो व्यक्ति जिसका ये जो लिंग्विस्टिक वर्बल इंटेलिजेंस होगा उस वो व्यक्ति क्या होता है, वो गुड होता है कहाँ पे, स्टोरीज लिखने में, मेमोराइजिंग करने में, चीज़ों को रिकॉल करने में, ठीक है, रीडिंग करने में, ठीक है। तो अगर जिसका जो लिंग्विस्टिक वर्बल इंटेलिजेंस अच्छा है तो उसके चांस ही रहता है वो अपना कैरियर किस में चूज़ कर सकता है, राइटर हो गया, जर्नलिस्ट हो गया, ठीक है, लॉयर हो गया, टीचर्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जिनका ये वाला इंटेलिजेंस अच्छा है तो वो अपना ये वाले कैरियर चूज़ कर सकता है। सेकेंड हम बात करेंगे म्यूज़िकल इंटेलिजेंस में, ठीक है। अब देखो कुछ लोग क्या होते हैं म्यूज़िकल साउंड्स के बारे में इंफॉर्मेशन ज़्यादा होता है, ठीक है, रिदम्स के बारे में इंफॉर्मेशन उनका ज़्यादा होगा, तो this mean उनका जो म्यूजिकल इंटेलि म्यूजिकल इंटेलिजेंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो म्यूजिकल कंपोजिशन ईजिली कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, परफॉर्मेंस करते हैं, सिंगिंग करते हैं, ठीक है। तो वो ऐसे लोग क्या बन सकते हैं, सिंगर्स, एक्टर्स, ये चीज़ें इसमें जा सकते हैं, ठीक है, जिनका म्यूजिकल इंटेलिजेंस अच्छा है। फिर आ गया logical and mathematical intelligence. Logic और मैथमेटिक्स में क्या आ जाएगा आपका, सॉल्व कि कितना उसका एबिलिटी है किसी मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, ठीक है, किस तरह वो लॉजिकली चीज़ों को देखता है, ठीक है। तो ये चीज़ें किस में आ जाएगा, मैथमेटिकल इंटेलिजेंस में। तो मीन नंबर्स को सॉल्व करना, ठीक है, हर और किसी नंबर सीरीज, हमने लास्ट टाइम बात किया था नंबर सीरीज़ के बारे में, लेटर सीरीज़ में, तो अगर इस टाइप का किसी के अंदर इंटेलिजेंस है तो वो क्या कर सकता है, बाद में मैथमेटिशियंस बन सकता है, ठीक है। फिर बात करते हैं विजुअल स्पेशल इंटेलिजेंस का। यहाँ पे स्पेस जो आपकी, ठीक है, पिक्चर्स को रिकॉग्नाइज करना, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स को, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो फिगर्स है, ठीक है, अगर हम उसको एंगल, डिफरेंट डिफरेंट एंगल से भी रोटेट कर लेते हैं, ठीक है, तो उनको रिकॉग्नाइज करना, ठीक है। तो यहाँ पे जो इंडिविजुअल होता है वो काफ़ी ज़्यादा गुड होता है किसमें, वीडियोज़ आइडेंटिफाई करने में, पिक्चर्स में, ठीक है, चार्ट्स हो गया, मैप्स में हो गया। तो अगर इस टाइप का किसी में इंटेलिजेंस है तो वो क्या बन सकता है, आर्किटेक्टर बन सकता है, आर्टिस्ट बन सकता है, इंजीनियर बन सकता है, ठीक है। फिर बात करते हैं बॉडली काइनेटिक इंटेलिजेंस। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बॉडली काइनेस्थेटिक में क्या आ जाएगा आपका बॉडली मूवमेंट, ठीक है, बॉडी मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, आपके एक्शंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है, बॉडी में फिजिकल कंट्रोल मीन आपकी बॉडी का फ्लेक्सिबिलिटी कैसा है, ठीक है। अगर आपका बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा है तो यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, स्पोर्ट्स पर्सन में जा सकते हो, ठीक है, आप क्राफ्ट्स पर्सन बन सकते हो, डांसर बन सकते हो, ठीक है, एक्टर बन सकते हो, स्कल्प्टर बन सकते हो, बॉडी बिल्डर्स बन सकते हो, तो अगर आपके बॉडी मूवमेंट्स अच्छे हैं, ठीक है। फिर बात करेंगे हम इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस में क्या हो जाएगा, हम क्या करते हैं, किस वे से बाहर लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, वो आपका इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो पर्सन जिसका इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस अच्छा होगा वो क्या करेगा, बाहर जो लोग होंगे उनके इमोशंस को ईजिली अंडरस्टैंड कर सकता है, ठीक है, उनके डिज़ायर्स क्या हैं, ठीक है, जो आसपास के लोग हैं उनके इमोशंस उनको ईजिली मोटिवेट कर सकता है, ठीक है। तो ये इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस में आ सकता है, ठीक है। जिनका ये चीज़ें अच्छी हैं वो क्या बन सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट बन सकते हैं, फिलोसफर बन सक-, बन, बन सकते हैं, काउंसलर बन सकते हैं, ठीक है, पॉलिटिशियंस होंगे, ठीक है। तो ये उनके ऐसे लोग हैं जो जिनका इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। फिर बात करेंगे इंटर इंट्रापर्सनल। इंट्रापर्सनल में क्या हो जाएगा, अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस के बारे में जो अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकता है, ठीक है, ठीक है, वो ऐसे लोग किस में आ जाएंगे आपके जो फिलोसफर होते हैं, राइटर्स होते हैं, ठीक है, देखते हैं ना वो राइटर्स अपने अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हैं, अपनी अपनी स्टोरीज लिखते हैं, ठीक है। सिंगर्स भी कभी कभी क्या करते हैं, अपने सिंगर्स का भी इंटरपर्सनल जो इंटेलिजेंस होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगा, क्योंकि वो अपने थिंकिंग के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, सॉन्ग्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो उसका जो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे उनका जो अपना इमोशन लेवल होगा वो अपने हिसाब से उनका स्ट्रांग होगा। तो यहाँ पे इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस का वो उनका पोर्शन क्या होगा, स्ट्रांग होगा। तो यहाँ पे फिलोसफर आ जाएंगे, राइटर्स आ जाएंगे, साइंटिस्ट आ जाएंगे, ठीक है। तो ये तो थे हमारे सेवन टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस। अब हमने बात किया कि नाइनटीन नाइन्टी में क्या किया, एक उसने नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस के बारे में बात किया। नेचुरलिस्टिक मीन्स आपके रिलेटेड टू नेचर के, ठीक है, जिसका नेचर में इंटरेस्ट है, ठीक है, नेचर को एक्सप्लोर करने में, ठीक है, नेचर में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का स्पीसीज प्रेजेंट है, ठीक है, मीन जिसको इन्वायरमेंट वाली साइड काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे लोग क्या बन सकते हैं, बायोलॉजिस्ट बन सकते हैं, कंजर्वेशन कंजर्वेशंस बन सकते हैं, ठीक है, गार्डनर बन सकते हैं, फार्मर बन सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आ जाएगी आपके नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस जिसका हाई है। ओके गाइस, तो ये तो था हमारा आज हमने थ्योरीज वाला जो पोर्शन था वो आपका फिनिश हो गया। Theories of intelligence आपका ऑलमोस्ट हमने सारी थ्योरीज फिनिश कर लिया। ओके गाइस, तो गाइस अगर आपको हमारे चैनल पे हमारी चीज़ें समझ आ रही हैं तो प्लीज़ चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay guys, bye, thank you.